अगर अपने घर में अपने बच्चों के साथ अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो बहुत तकलीफ होता है, लेकिन अगर किसी के बच्चे के साथ अगर दिक्कत हुई है, अगर किसी दूसरे पराये लोगों के साथ दिक्कत हो रही है, तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। भैया आपकी ज़िंदगी है, आप समझो, हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं bollywood में और जीता जागता उदाहरण जो है वो maheshbhatt है। जी हाँ, उनकी बेटी alia bhatt, क्या रीज़न है, क्या कारण है कि सुशांत सिंह राजपूत उनको लेकर के भी काफ़ी डिप्रेशन में थे, maheshbhatt को लेकर के तो थे ही। वो सारी भेद आज मैं आपको इस वीडियो में खोलने वाला हूं। कौन कौन सी ऐसी प्रॉब्लम थी, कौन कौन सी ऐसी बातें थी जिसको लेकर के alia bhatt सुशांत सिंह राजपूत से नफरत करती थी, और ऐसी बहुत सारी बातें जो सिर्फ maheshbhatt ही जानते थे और alia bhatt ही जानते थे। दोस्तों, maheshbhatt ये बोलते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत डिप्रेशन में थे। मुकेश भट्ट ने यह भी कहा कि सुशांत सिंह राजपूत डिप्रेशन में चल रहे हैं, हो सकता है कि वो सुसाइड कर ले। तो मेरा क्वेश्चन maheshbhatt और मुकेश भट्ट दोनों से है। मैं हमेशा न्यूज़ में अपडेट रहता हूं। मैंने एक न्यूज़पेपर में यह भी पढ़ा था कि साइन भट्ट काफ़ी डिप्रेशन में चल रही है और आज alia bhatt तो काफ़ी डिप्रेशन में है। वो उनकी ब्रांड वैल्यू गिर गई, उनको सारे कॉन्ट्रैक्ट उनके जो थे वो सारे फेल हो गए। गंगूबाई जो मूवी आने वाली थी उनको रोक दी गई है, कंट्रोवर्सी में उनका नाम है। रणबीर कपूर के साथ उनकी शादी होने वाली थी, लेकिन अभी रणबीर कपूर भी ये सोच रहे हैं कि अगर मैं इसे शादी करूंगा तो मेरी ब्रांड वैल्यू है वो गिर जाएगी। बहुत सारी ऐसी डिप्रेशन की बातें हो रही है, कंट्रोवर्शियल बातें हो रही है, जिसमें alia bhatt भी काफ़ी डिप्रेस हैं और साइन भट्ट भी डिप्रेशन में तो चल ही रही हैं। तो मैं maheshbhatt और मुकेश भट्ट से ये पूछना चाहता हूं कि सर जी मुझे ये बताओ कि इतने डिप्रेशन में आपकी बेटी बेटियां तो हैं, तो क्या उनकी सुसाइड उन्होंने अभी तक तो नहीं किया है? ऐसा तो कोई खबर नहीं आया है। लेकिन आपने तुरंत अंतर्यामी हो, आप तो भगवान से भी बड़े हो, ऐसा लगता है। आपने तो ये बता दिया कि सुशांत सिंह राजपूत तो डिप्रेशन में चल रहे हैं, वो सुसाइड कर लेगा। मानना पड़ेगा आप दोनों भाई की जो अंतर्यामी है ना, आप लोग एक बहुत बड़े ज्योतिष से भी ऊपर अपग्रेड लेवल के आदमी आते हो। मतलब किसी के बारे में आपको ये पूरी तरह से पता हो जाता है कि ये मरने वाला है, ये डिप्रेशन में है, इसकी मूवी फ्लॉप होने वाली है, इसको चप्पल उठा के मार दो, इसको फ्लॉप करवा दो, इसको सुपर हिट करवा दो। अरे अपने घर की जो वातावरण है पहले वो आप सही कर लो, फिर दूसरे के घर की बातों में आप इन्वॉल्व करना, उनके इंटरफेयर करना उनके लाइफ में, है ना। अब दोस्तों मैं आपको यह बताने वाला हूं कि alia bhatt क्या रीजन था कि वो काफी डिप्रेशन में है और क्या रीजन था कि सुशांत सिंह राजपूत के मौत का कहीं ना कहीं कारण वो भी है। कहने के लिए बातें छोटी होती हैं लेकिन वो सोचने पे बहुत बड़ी बात लगती है। सबसे पहले आप ये जान लो कि राब्ता जो मूवी थी उसमें alia bhatt काम करने वाली थी, लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि इस मूवी में सुशांत सिंह राजपूत भी काम करने वाले हैं तो उन्होंने तुरंत मना कर दिया कि मैं इस मूवी में काम नहीं करूंगी। और maheshbhatt ने ही मना किया था कि तुम इस मूवी में काम मत करो। हाफ गर्लफ्रेंड में alia bhatt काम करने वाली थी, यह आपको भी पता है कि हाफ गर्लफ्रेंड में alia bhatt हैं। लेकिन पहले जो बात हुई थी, जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था, जिनके लिए बात हो रही थी, वो सुशांत सिंह राजपूत को इस मूवी में काम करने के लिए बोला जा रहा था।
जब Alia bhatt को यह पता चलता है कि सुशांत सिंह राजपूत इस मूवी में काम करने वाले हैं तो तुरंत Alia bhatt ने यह कह दिया कि मैं इस मूवी में काम करने वाली नहीं हूं क्योंकि इसमें सुशांत सिंह राजपूत है। और उस मूवी को भी सुशांत सिंह राजपूत को उस मूवी से भी निकाल दिया जाता है और उस मूवी में फ्लॉप एक्टर अर्जुन कपूर, जी हाँ, नेपोटिज्म के बहुत बड़े शिकार, आपको भी पता होगा, मैं बार बार तो नाम नहीं लेना चाहता ऐसे फ्लॉप एक्टर की, बट क्या करूँ, लेना पड़ता है कभी कभी। ये Alia bhatt क्यों इतना नफरत करती थी फ्रेंड सुशांत सिंह राजपूत से, अगर इसको जानना है तो थोड़ा सा हमें पास्ट में चलना होगा। तो मैं थोड़ा पास्ट की स्टोरी आपको सुनाता हूं। rhea chakravarti और maheshbhatt दोनों का अफेयर जोर शोर से चल रहा था और इस चीज को पसंद नहीं था किसको, सुशांत सिंह राजपूत को। सुशांत सिंह राजपूत मना भी करते थे कि तुम उससे मत मिलो, उससे मत बात करो। दोस्तों जब पता चलता है Alia bhatt को कि rhea chakravarti और मेरे पिताजी maheshbhatt का दोनों का आपस में संबंध है, गैर संबंध है, जिस कारण से वो rhea chakravarti से नफरत करने लगती है और rhea chakravarti के वजह से bollywood के गलियारों में यह खबर पहुंचने लगती है कि एक बूढ़ा इंसान, एक बहुत ठरकी इंसान अपने पोती की उम्र के साथ अवैध संबंध रख रहा है, जिस कारण से ये Alia bhatt को काफी बुरा लग रहा था और इस वजह से उनको काफी बेइज्जती का सामना करना पड़ रहा था। जब पता चलता है Alia bhatt को कि rhea chakravarti और सुशांत सिंह राजपूत दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, जिस कारण से Alia bhatt हमेशा उसे क्रिटिसाइज करने की कोशिश करती थी सुशांत सिंह राजपूत को। कोई भी टॉक शो में I kill him S S R, I kill him Sushant Singh Rajput, ये सारी चीजें बोलती थी, हमेशा टॉक शो में उनकी बेइज्जती करती थी। ये सारी चीजें सुन सुनकर सुशांत सिंह राजपूत काफी डिप्रेशन में चल रहे थे। दोस्तों मानो या ना मानो, आप ये चीज मानो या ना मानो, bollywood में एक रूल है, एक प्रोपोगंडा चलता है, एक कम्युनिटी चलती है और एक बहुत ही बड़ा ट्रुथ है कि एक स्टार का बेटा स्टार लोगों के साथ में ही रहेगा, सेलिब्रिटी लोगों के साथ में ही रहेगा, वो स्टारडम उसके पास रहना चाहिए और वो स्टारडम के साथ सेलिब्रिटी के बीच में रहना चाहता है और वो स्टार लोगों के साथ ही काम करना चाहता है। लेकिन स्टार लोग और स्टार किड्स, कोई भी आउटसाइडर जो होते हैं उनके साथ काम नहीं करना चाहता और अपने आप को बेइज्जती फील करता है उनके साथ काम करके। तो ये सारी चीजें सुशांत सिंह राजपूत को काफी खल रही थी। ये सारी चीजें सुशांत सिंह राजपूत को पता चलता था, फील होता था। हर एक टॉक शो में जब वो जाते थे तो उनको एम्बैरेसिंग फील होती थी, बेइज्जती फील होती थी। इनफैक्ट कपिल शर्मा ने एक शो में, श्रद्धा कपूर का जब आप शो देखोगे तो कपिल शर्मा ने भी उनकी खिंचाई की थी, उनकी बेइज्जती की थी, उनकी क्रिटिसाइज की थी, उनको नीचा दिखाने की कोशिश की थी। अब ऐसे लोगों को मैं comment नहीं करना चाहता हूं क्योंकि इसमें अपनी बेइज्जती है। दोस्तों लास्ट में, वीडियो के लास्ट में बस यही कहना चाहूंगा कि केस को लेते हैं, दिशा शालियान के बारे में थोड़ा सा बात करना चाहूंगा। आज दिशा शालियान के बारे में क्यों कोई बात नहीं करना चाहता है कि वो एक लड़की थी, क्या वो फेमस नहीं थी? उसके बारे में हम क्यों नहीं जानना चाहते कि उसकी मौत हुई क्यों? ठीक है, सुशांत सिंह राजपूत के लिए आप लोग आवाज उठा रहे हो, मैं भी उठा रहा हूं, पूरी दुनिया उठा रही है, पूरा वर्ल्ड उठा रहा है, लेकिन एक बार it's my authority, it's my responsibility कि हम लोगों को दिशा शालियान के बारे में भी जानना चाहिए कि उनकी मौत हुई कैसे, उनको मारा क्यों गया। बस यही रीजन है कि वो फेमस नहीं थे जिस कारण से हम लोग उसके लिए आवाज नहीं उठा रहे। एक एक इंसान की जिंदगी इंपॉर्टेंट है और हर किसी के बारे में जानना हमारी अथॉरिटी है, हमारा अधिकार है और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि उसके अंदर भी वही सांस थी, उसके अंदर भी वही प्राण था, उसकी भी मौत हुई है और उसकी भी मौत दर्दनाक हुई है, तो उसके लिए भी आवाज उठना चाहिए, उसके इंसाफ के लिए भी आवाज उठना चाहिए। उसके माँ बाप कभी सामने आकर के नहीं बोल पा रहे, क्यों? ये पूरी तरह से पूरा ग्रुपिज्म चल रहा है, जिस कारण से पूरे लोग डरे पड़े हैं, सहमे पड़े हैं कि अगर मैं आवाज उठाऊंगा, मैं आवाज उठाऊंगा तो मेरे बारे में क्रिटिसाइज होने लगेगी, मेरे बारे में बहुत सारी बुराइयां होने लगेगी। दोस्तों, अगर आज आपने अगर कुछ नहीं बोला इस दुनिया को, अगर आज आपने बुराई के लिए आवाज नहीं उठाई, तो हो सकता है कि इसी कलयुग में रावण का जीत होगा और फिर कलयुग में बुराई और अनीति अत्याचार बढ़ता चला जाएगा और फिर इस समाज में बुराइयां आती रहेंगी और हम लोग यूं ही एक्सेप्ट करते रहेंगे। दोस्तों, लास्ट में यही कहना चाहूंगा कि आप लोग इतना प्यार सपोर्ट दे रहे हो और सुशांत सिंह राजपूत के लिए जितने भी लोग आवाज उठा रहे हैं उनके लिए मेरे तरफ से एक ग्रैंड सैल्यूट तो बनता है। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं Ashish Rathore विदा लेता हूं, फिर एक नए सोच के साथ, नए समय के साथ आपके समक्ष उपस्थित रहूंगा। तब तक दीजिए इजाजत। आपका जीवन सफल हो, मंगल हो। अपना ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा।